हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल पे। इस वीडियो हम लोग बात करेंगे जो स्टार वर्सेस हीट के बीच में जो ये बिग बैश का चवालीसवां मैच खेला जाएगा, तो इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। तो दोस्तों ये मैच आज दोपहर में एक बज के पैंतालीस मिनट से एमसीजी मेलबर्न के वेन्यू पे खेला जाएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सब लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ मेरा Telegram Channel भी ज्वाइन कर लें, क्योंकि टॉस के बाद जो मेरी फाइनल टीम होगी वो आपको मेरे टेलीग्राम पर ही मिलने वाली है। तो आप लोगों का टेलीग्राम से जुड़ना बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, तो आप लोग जुड़ जाइए। लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा मेरे Telegram Channel का। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं पिच रिपोर्ट से। इस पिच की बात करें दोस्तों, इस पिच पे टोटल टी ट्वेंटी डोमेस्टिक के अभी तक चौंसठ मैच खेले गए हैं, जिसमें से उनतीस मैच पहले बैटिंग करने वाली टीम जीती है, चौंतीस मैच बाद में बैटिंग करने वाली टीम जीती है। जो एवरेज स्कोर रहा है इस वेन्यू का वो दोस्तों एक सौ साठ का रहा है, यानी कि दोस्तों ये एक अच्छी विकेट है बल्लेबाजों के लिए। अगर आप यहाँ पे देखेंगे, अगर आप यहाँ पे स्कोरिंग पैटर्न देखेंगे तो एक सौ पचास के बिलो सत्ताईस बार स्कोर रहा है, एक सौ पचास से एक सौ उनहत्तर के बीच में तेरह बार स्कोर गया है, एक सौ सत्तर से एक सौ नवासी के बीच में उन्नीस बार गया है और एक सौ नब्बे के पार भी पाँच बार स्कोर जा चुका है। यानी कि दोस्तों जो मोस्टली बार स्कोर रहा है वो यहाँ पे एक सौ पचास के बिलो रहा है, जो सत्ताईस बार बना है। अब दोस्तों इस सीरीज में जो चार मैच खेले गए हैं, अगर आप उनमें देखेंगे तो यहाँ पे चार में से दो मैच यहाँ पे हाई स्कोरिंग रहे हैं, मतलब ठीक ठाक स्कोर रहा है, उसमें अच्छा खासा स्कोर बना है। उसके अलावा दोस्तों दो मैच अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो दो मैच यहाँ पे लो स्कोरिंग रहे हैं, ये वाले दोनों। तो इसमें आप देखेंगे तो दो लो स्कोरिंग है, दो हाई स्कोरिंग, मतलब ठीक ठाक स्कोर बनता है। अब कोई टीम खराब खेल जाए तो उसमें हम कुछ नहीं कर सकते। अब दोस्तों यहाँ पे विकेट की बात करें, स्पिनर को ज़्यादा मिले या पेसर को, तो टोटल चार मैच में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे दोस्तों स्पिनर को पंद्रह विकेट मिले हैं, पेसर को बत्तीस विकेट मिले हैं, यानी कि स्पिनर के मुकाबले पेसर को लगभग डबल विकेट मिलते हैं इस वेन्यू पे। अब दोस्तों यहाँ पे बात करें फर्स्ट इनिंग में स्पिनर को नौ विकेट मिले हैं, सेकंड इनिंग में छः मिले हैं, और पेसर की बात करें तो दोनों ही इनिंग में बराबर बराबर विकेट मिले हैं यहाँ पे पेसर को। तो ये चीज़ आप यहाँ से देख के चल सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे हम बात कर लेते हैं मेलबर्न स्टार की प्लेइंग इलेवन और बैटिंग ऑर्डर के बारे में। तो यहाँ से Joe Clarke, Tom Thomas Rogers आपको ओपन करते हुए देखेंगे। उसके बाद यहाँ पे हिल्टन कार्टराइट आएंगे, ब्यू वेबस्टर आएंगे, मार्कस स्टोइनिस आपको फिर से एक मतलब वापस आ गए स्क्वाड में तो आपको खेलते हुए दिखेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे निक लर्किन है, क्लाइंट हिंच किल्फी है, लुक वुड है, नाथन कुल्टर नाइल है, लियाम हैचर है, एडम जैम्पा है। तो कुछ इस तरह की इनकी प्लेइंग इलेवन रहने वाली है। अब दोस्तों अगर आप लोग यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे मेलबर्न स्टार के टॉप फाइव में आपको चार लेफ्ट हैंडर मिलेंगे, तो सामने वाली टीम में जो भी right arm off break bowler होगा उसको अच्छी खासी हेल्प मिल सकती है, तो वो अच्छे खासे विकेट यहाँ पे लेके जा सकता है। तो ये चीज़ आप यहाँ पे देख के चलना। अब दोस्तों प्लेयर स्टार्स की बात करें तो यहाँ पे आपको हर एक प्लेयर का यहाँ पे रिकॉर्ड देखने को मिल जाएगा। अगर आप लोग चाहें तो यहाँ पे स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, मैं वीडियो को स्क्रॉल करूंगा तो आप लोग स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। बाकी मैं आपको यहाँ पे शॉर्ट में समझा दूंगा।
तो यहाँ से दोस्तों जॉय क्लार्क आपको मिलेंगे विकेट कीपिंग में, तो विकेट कीपिंग में एक बेस्ट ऑप्शन रहेंगे ये। इनका रिसेंट फॉर्म देखेंगे तो रिसेंट फॉर्म भी काफ़ी अच्छा है। हेड टू हेड में देखेंगे तो दो मैच खेले हैं, एक सौ सैंतालीस रन बनाए हैं तिहत्तर के एवरेज से, तो इनका हेड टू हेड में भी काफ़ी बेहतरीन रिकॉर्ड है। और इस वेन्यू पर भी नौ मैच में तीन सौ इकतालीस रन बयालीस का एवरेज, तो जॉय क्लार्क का काफ़ी बेहतरीन रिकॉर्ड है, इनको अपनी टीम में जरूर लेके चलना है। उसके अलावा अगर आप इनका ओवरऑल रिकॉर्ड देखना चाह रहे हैं तो तीस का इनका ओवरऑल रिकॉर्ड है जो अभी तक बीबीएल खेला है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे बैटिंग से बात करें तो थॉमस रॉगर्स इसी सीजन में इन्होंने, सॉरी दोस्तों इससे पहले भी इन्होंने खेला है, हाँ सॉरी दोस्तों इन्होंने इससे पहले भी मतलब खेला है। इनका अगर ओवरऑल अगर आप रिकॉर्ड देखेंगे तो तेईस का इनका एवरेज है। हेड टू हेड में इन्होंने खेला नहीं है, इस वेन्यू पर चार मैच खेले, एक सौ बीस रन है, चालीस का एवरेज है, तो वेन्यू पर ठीक ठाक रिकॉर्ड है इनका। रिसेंट फॉर्म आप यहाँ से देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हिल्टन कार्टराइट की बात करें तो इनका भी रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक है। इस वेन इस हेड टू हेड में बात करें तो आठ मैच में एक सौ अड़सठ रन तैंतीस का एवरेज है। वेन्यू पर भी ये काफ़ी अच्छा खेलते हैं, उनचास का इनका एवरेज है इस वेन्यू पे। और ओवरऑल अगर आप देखना चाहें तो सत्ताईस का एवरेज बैटिंग से है। उन्यासी मैच की आठ इनिंग में बॉलिंग कराई है जिसमें चार विकेट है, पर अभी रिसेंट में बॉलिंग नहीं करा रहे हैं। उसके बाद यहाँ पर निक लर्किन की बात करें तो पाँच मैच अट्ठासी रन अट्ठासी का एवरेज, तो इनका रिकॉर्ड उतना अच्छा लगा नहीं। वेन्यू पे देखेंगे तो तेईस मैच में चार सौ सत्ताईस रन बत्तीस का एवरेज, तो ये बैटिंग करने भी काफ़ी नीचे आ रहे हैं, तो ये उतने इंपॉर्टेंट रहेंगे नहीं। हालांकि इनका अगर ओवरऑल रिकॉर्ड देखेंगे तो अच्छे प्लेयर हैं, तीस का एवरेज रखते हैं, पर इस सीजन में कुछ खास किया नहीं है। उसके अलावा दोस्तों पे कॉम्बल कलवे की बात करें तो ये उतने अच्छे रहेंगे नहीं, इनके बारे में बात ही नहीं करते हैं क्योंकि इनको पता नहीं क्यों खिला रहे हैं, इनकी ना बैटिंग आती ना बॉलिंग मिलती है, तो इनका हम बात नहीं करते। उसके अलावा जेम जेम्स सेमर की बात करें तो इनको भी अपनी टीम में नहीं लेना है। यहाँ पे ग्यारह का एवरेज है, वेन्यू पे देखेंगे तो तीन मैच में सिर्फ उन्नीस रन है, तो इनका भी कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं। अब यहाँ पे दोस्तों ऑलराउंडर में बात करें तो ब्यू वेबस्टर इंपॉर्टेंट रहेंगे, नौ मैच खेले हेड टू हेड में, एक सौ चौबीस रन है, चौबीस का इनका एवरेज है हेड टू हेड में। वेन्यू पर भी सत्ताईस का एवरेज है, प्लस यहाँ पे तेरह मैचों में तीन विकेट भी ले चुके हैं। उसके अलावा ओवरऑल रिकॉर्ड देखना चाहें तो छब्बीस का एवरेज रखते हैं, चौंसठ मैच की तेईस इनिंग में आठ विकेट इनके ओवरऑल बीबीएल में है, तो ये इनका रिकॉर्ड है, ठीक ठाक रिकॉर्ड है। और रिसेंट फॉर्म देखेंगे तो उनतीस plus zero wicket, zero wicket, सत्ताईस आठ प्लस एक विकेट, तो रिसेंट में उतना अच्छा नहीं रहा है पर ठीक ठाक इन्होंने परफॉर्म किया है, इंपॉर्टेंट रहेंगे। उसके अलावा मार्कस स्टोइनिस आपको खेलते हुए देखेंगे, इनका रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छा था, अभी जो अभी लास्ट के तीन मैच खेल के गए हैं, यहाँ पे देखेंगे तो बावन, उसके बाद फ्लॉप रहे, छः बनाए, उसके पहले यहाँ पे चौहत्तर प्लस जीरो विकेट, तो इनके लास्ट तीन मैच का अगर आप देखेंगे तो अच्छा खासा इन्होंने किया है और इंपॉर्टेंट प्लेयर है। हेड टू हेड में छब्बीस का एवरेज है, पंद्रह मैचों में सात विकेट भी हैं। उसके अलावा वेन्यू पे देखेंगे छत्तीस मैच नौ सौ सतानवे रन अड़तीस का एवरेज प्लस छत्तीस मैचों में सोलह विकेट भी है। ओवरऑल देखेंगे तो चौंतीस का एवरेज है, नवासी मैच की इकतालीस इनिंग में अड़तीस विकेट भी है, तो अच्छा खासा रिकॉर्ड है और इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं स्टोइनिस।
उसके अलावा हिंचक्लिफी की बात करें दोस्तों, इनको आप लोग जीएल में ट्राई करना, स्मॉल लीग के लिए ये थोड़े से रिस्की रहेंगे, हालांकि आप लोग ट्राई करना चाहें तो कर सकते हैं, पर थोड़े से ये रिस्की रहेंगे। हेड टू हेड में अगर आप देखेंगे तो चार मैच इक्कीस रन सात का एवरेज, प्लस चार मैच में दो विकेट हैं हेड टू हेड में, और वेन्यू पर नौ मैच खेले हैं, तिरपन रन है, छब्बीस का एवरेज है, प्लस नौ मैच में सात विकेट भी है। ओवरऑल देखेंगे तो छब्बीस मैच बानवे रन आठ का एवरेज है बैटिंग से, तो बैटिंग से कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं यहाँ पे। उसके अलावा अगर आप इनका बॉलिंग से देखेंगे तो छब्बीस मैच की पच्चीस इनिंग में अठारह विकेट है, तो ये इनका रिकॉर्ड है। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे बॉलिंग से बात करें तो लुक वुड अच्छा रिकॉर्ड रखते हैं, हेड टू हेड में नहीं खेला, इस वेन्यू पर चार मैच में सात विकेट है, तो इस वेन्यू पे काफ़ी अच्छा किया है। नाथन कुल्टर नाइल आपको आज खेलते हुए फिर से दिख सकते हैं। इनका रिकॉर्ड अगर आप देखेंगे, अगर इनका आप रिसेंट फॉर्म देखेंगे तो रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छा, हर एक मैच में विकेट लेके जा रहे हैं, लास्ट के दो मैच में पाँच विकेट लिए हैं। उसके अलावा इस हेड टू हेड में देखेंगे तो नौ मैच में तिरपन रन से सत्रह के एवरेज से रन बनाए हैं, प्लस नौ मैच में तेरह विकेट भी हैं। और वेन्यू पे दोस्तों देखेंगे तो अठारह मैच बयालीस रन छः का एवरेज, बैटिंग से इनका छः का एवरेज है, पर इन्होंने अठारह मैच में बीस विकेट भी लिए हैं इस वेन्यू पर, तो ये थोड़ी बहुत बैटिंग भी कर लेते हैं और अच्छा रिकॉर्ड है हेड टू हेड में, तो ये आपको खेलते हुए देखेंगे फिर से। उसके अलावा लियाम हैचर की बात करें तो इनका भी दोस्तों रिसेंट काफ़ी अच्छा है, यहाँ पे दो विकेट दो विकेट तीन विकेट, उसके अलावा इन्होंने फिर उसके बाद खेला नहीं है। और यहाँ पे हेड टू हेड में देखेंगे तो दो मैच में पाँच विकेट है, वेन्यू पर भी दो मैच में पाँच विकेट है, तो काफ़ी अच्छा इनका रहा है इस वेन्यू पर भी, और हेड टू हेड में भी दो मैच में पाँच विकेट लेके आए हैं। और यहाँ पे ओवरऑल देखेंगे तो चौदह मैच बाईस विकेट, तो अच्छा खासा रिकॉर्ड है यहाँ पे हैचर का, और रिसेंट का रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छा है। उसके अलावा एडम जैम्पा, इनके बारे में बात करें तो चौदह मैच में सोलह विकेट है हेड टू हेड में, वेन्यू पर काफ़ी मैच खेला है, इकतीस मैचों में चवालीस विकेट है, तो जैम्पा भी एक ठीक ठाक ऑप्शन हो सकते हैं, तो आप लोग इनको ट्राई कर सकते हैं। अगर इनका ओवरऑल देखेंगे तो छियानवे मैच में पचानवे विकेट हैं, तो ये इनका रिकॉर्ड है। अब दोस्तों हमें ब्रॉडी कॉच इनकी बात करें तो दो मैच में तीन विकेट हेड टू हेड में, वेन्यू पर छः मैच छः विकेट, ओवरऑल रिकॉर्ड पंद्रह मैच में अठारह विकेट। टॉम कॉनेल की बात करें, एक मैच हेड टू हेड में खेला है, कोई भी विकेट मिला नहीं है, वेन्यू पर चार मैच में चार विकेट है। यहाँ पे अगर इनका आप ओवरऑल देखेंगे तो आठ मैच में पाँच विकेट, तो यहाँ से आप देख के चल सकते हैं, हालांकि इनके चांसेस अभी कम है खेलने के, तो ये रिकॉर्ड है। अब दोस्तों यहाँ पे बात कर लेते हैं ब्रिस्बेन हीट की टीम की। तो यहाँ पे सॉरी दोस्तों आपको बैकग्राउंड में थोड़ी बहुत आवाज़ आ रही होगी क्योंकि मैं बाहर हूँ, तो इसलिए आपको थोड़ी बहुत आवाज़ सुनाई दे रही होगी, तो उसको आप लोग इग्नोर करना। अब दोस्तों यहाँ पे हम बात करते हैं ब्रिस्बेन हीट की प्लेइंग इलेवन और बैटिंग ऑर्डर के बारे में। तो यहाँ से Usman Khawaja, Josh Brown open करेंगे, उसके बाद यहाँ पे मार्नस लबुशैन आएंगे, मैट रेंसो हैं, सैम हैन है, जिम्मी पियर्सन है, जेम्स बेजली है, माइकल नसीर है, स्पेंसर जॉनसन है, माइकल स्विप्सन है और यहाँ पे मैट मैथ्यू कुनेमान है। तो कुछ इस तरह की इनके आपको प्लेइंग इलेवन दिखने वाली है। अब दोस्तों इनके अलावा अगर कोई और प्लेयर खेल जाता है, कोई न्यू प्लेयर खेलता है, तो वो मैं आपको अपने टेलीग्राम पे बता दूंगा, तो उसके लिए आप लोग मेरा Telegram Channel ज्वाइन कर लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा इसी वीडियो की। अब हम यहाँ पे ब्रिस्बेन हीट के प्लेयर का स्टार्ट देखें तो यहाँ पे दोस्तों जिम्मी पियर्सन, इनके बारे में बात करें तो बैटिंग इनकी काफ़ी नीचे आती है, तो आप लोग इनको जीएल में ट्राई कर सकते हैं। हेड टू हेड में देखेंगे तो 12 मैच में पचासी रन है, कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं। यहाँ पे वेन्यू पे देखेंगे तो पाँच मैच में उनचास रन है, तो इनका हेड टू हेड वेन्यू कुछ खास रिकॉर्ड इनका है नहीं, आप लोग जीएल में ट्राई कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे बैटिंग से बात करें तो उस्मान ख्वाजा, इनका अगर दोस्तों आप देखेंगे तो अभी दो मैच खेले हैं इस सीजन में, यहाँ पे 28 और दो में स्कोर किया है। पर दोस्तों इनका आप हेड टू हेड रिकॉर्ड देखेंगे तो काफ़ी बेहतरीन है, यहाँ पे नौ मैच में तीन सौ सैंतालीस रन तैंतालीस का एवरेज, तो काफ़ी बेहतरीन रिकॉर्ड है, इनको आप लोग अपनी टीम में जरूर रखना। उसके अलावा वेन्यू पे बात करें आठ मैच में चार सौ दो रन सत्तावन का एवरेज, तो देख रहे हैं आप यहाँ से हेड टू हेड और वेन्यू दोनों पर काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड है। और अगर आप इनका ओवरऑल भी देखेंगे तो तैंतीस का एवरेज है, काफ़ी बेहतरीन प्लेयर हैं। हालांकि दो मैच में अभी उतना बड़ा स्कोर नहीं आया है, पर अच्छे प्लेयर हैं और इनका रिसेंट फॉर्म भी अच्छा खासा रहा है। उसके अलावा जोश ब्राउन, ये हिट और मिस टाइप के प्लेयर हैं, अगर चलेंगे तो काफ़ी तेज़ी से रन बना के देंगे, वरना जल्दी चले जाएंगे। हेड टू हेड और वेन्यू पे खेला नहीं है, बीबीएल में छः मैच खेले हैं, एक सौ तिरपन रन पच्चीस का एवरेज। मैक्स ब्रियांट अगर खेलते हैं तो हेड टू हेड में अड़तीस का एवरेज है, वेन्यू पर चौबीस का एवरेज है, आप यहाँ से देख सकते हैं। उसके अलावा रिसेंट फॉर्म देखेंगे तो रिसेंट फॉर्म उतना खास नहीं रहा है, लास्ट के पांच मैच में से दो मैच में ठीक ठाक स्कोर आया है, बाकी के तीन मैच में फ्लॉप रहे हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे सैम हैन है, इनके बारे में बात करें तो डोमेस्टिकली इनका भी काफ़ी बेहतरीन रिकॉर्ड है। यहाँ पे अट्ठानवे मैच ओवरऑल इन्होंने टी ट्वेंटी में खेले हैं, अट्ठाईस सौ सत्रह रन से छत्तीस का इनका एवरेज है, स्ट्राइक रेट भी एक सौ इकतीस का है। तो दोस्तों ये जीएल के लिए एक बेस्ट पिक है, आप लोग इनको जीएल में जरूर ट्राई करना। रिसेंट में देखेंगे तो रिसेंट फॉर्म भी ठीक ठाक रहा है, जो अभी काउंटी क्रिकेट खेल के आए उसमें अच्छा खासा इन्होंने किया है। यहाँ पे अभी लास्ट मैच खेला जिसमें छह रन बनाए। उसके अलावा हेड टू हेड वेन्यू पर भी इन्होंने खेला नहीं है। अब यहाँ पे दोस्तों ऑलराउंडर की बात करें तो यहाँ पे मार्नस लबुशेन है, इनका रिसेंट फॉर्म देखेंगे तो इनका भी रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक रहा है, जो अभी टेस्ट मैचेस खेल के आए हैं उसमें इनका ठीक ठाक परफॉर्मेंस रही है। हेड टू हेड में बात करें तो दो ही मैच खेले हैं, चौबीस रन है, चौबीस का एवरेज है, वेन्यू पर भी दो मैच में चौबीस रन है। तो हेड टू हेड और वेन्यू पर उतना खास रिकॉर्ड नहीं है, पर प्लेयर इंपॉर्टेंट है। हालांकि लास्ट के जो जो लास्ट के दो मैच खेले हैं उसमें इन्होंने बॉलिंग भी नहीं कराई है, तो ये है। अब दोस्तों यहाँ पे बात करें ओवरऑल रिकॉर्ड देखें तो 19 का एवरेज इनका बैटिंग से, 19 मैच की 14 इनिंग में 12 विकेट भी है, तो ये बॉलिंग करा जाते तो एक अच्छी पिक कराएंगे। उसके अलावा मैट रेंसो की बात करें तो सात मैच 125 रन 25 का इनका एवरेज है हेड टू हेड में, प्लस सात मैच में दो विकेट भी है। उसके अलावा वेन्यू पे बात करें तो पाँच मैच सतानवे रन बत्तीस का एवरेज, यहाँ पे बीबीएल में ओवरऑल देखेंगे तो 24 का एवरेज है, पचपन मैच की 19 इनिंग में सात विकेट भी हैं, तो ये इनका रिकॉर्ड है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जेम्स बेजली है, इनके बारे में बात करें हेड टू हेड में तीन मैच खेले हैं, सात रन हैं, यहाँ पे तो बैटिंग से कुछ खास किया नहीं है, तीन मैच में तीन विकेट है हेड टू हेड में। वेन्यू पर देखेंगे तो एक मैच में एक विकेट है प्लस पाँच रन भी हैं, तो ये है। उसके अलावा ओवरऑल देखेंगे तो सोलह का एवरेज है, छब्बीस मैच की तेईस इनिंग में छब्बीस विकेट भी है, तो ये भी एक अच्छे ऑलराउंडर हैं। उसके अलावा मार्क स्टैक्टी अगर दोस्तों खेल जाते हैं तो एक अच्छी पिक ये रहेंगे। इनका अगर आप देखेंगे तो आठ मैच में तेरह विकेट हैं। सॉरी दोस्तों मैंने यहाँ पे ऑलराउंडर में इनको मेंशन कर दिया, पर ये बॉलर हैं, तो ये इनका अगर आप देखेंगे तो आठ मैच में तेरह विकेट हेड टू हेड में, वेन्यू पर भी तीन मैच में चार विकेट। तो अगर ये खेलते हैं तो ये अपनी टीम के मेन बॉलर हैं, इनको अपनी टीम में फिर हम जरूर लेंगे, पर अभी इनके चांसेस कम है, लास्ट मैच में नहीं खेले थे तो इनका देखना होगा ये खेलते हैं या नहीं। उसके अलावा ओवरऑल देखेंगे तो उनहत्तर मैच में अठासी विकेट हैं, तो इंपॉर्टेंट है। माइकल नसीर अगर हेड टू हेड में देखेंगे तो एवरेज रिकॉर्ड है, नौ मैच में चवालीस रन है, यहाँ पे चौदह के एवरेज से रन बनाए हैं। उसके अलावा नौ मैच में सात विकेट है हेड टू हेड में। वेन्यू पर तीन मैच तीन विकेट प्लस तीन मैच में छह रन है, तो बैटिंग से कुछ खास किया नहीं है। और यहाँ पे अगर head to head venue record देखेंगे तो एवरेज है, उतना खास रहा नहीं है। तो आप लोगों को यहाँ पे देखना पड़ेगा, यहाँ पे नसीर को लेना है या फिर बेजली को, तो ये, ये अभी हम टीम बनाएंगे तब देखेंगे। अब यहाँ पे दोस्तों बॉलिंग की बात करें तो माइकल स्वेप्सन नौ मैच में चौदह विकेट, वेन्यू पर छः मैच में बारह विकेट। तो स्वीपसन अभी तक बराबर लगभग फ्लॉप ही रहे हैं, पर दोस्तों इनका हेड टू हेड और वेन्यू रिकॉर्ड काफ़ी बेहतरीन है। आप लोग इनको जीएल में जरूर ट्राई करना, अच्छे प्लेयर हैं तो कभी भी, भी आपको ये अच्छा खासा परफॉर्म करते हुए देख सकते हैं। उसके अलावा मैथ्यू कुनेमान की बात करें तो चार मैच में दो विकेट है हेड टू हेड में, कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं, वेन्यू पे खेला नहीं है। और यहाँ पे ओवरऑल बात करें तो अट्ठाईस मैच में बाईस विकेट है। रिसेंट फॉर्म में आप यहाँ से इनका देख के चल सकते हैं। उसके अलावा एक्सवियर जेवियर बर्टलेट है, इनके बारे में बात करें तो एक विकेट अट्ठाईस प्लस जीरो विकेट जीरो विकेट। तो दोस्तों ये थोड़ी बहुत बैटिंग भी कर लेते हैं। और इनका अगर आप रिकॉर्ड देखेंगे तो हेड टू हेड में दो मैच में एक विकेट है, वेन्यू पे पहली बार खेलेंगे। यहाँ पे बीबीएल की बात करें तो छब्बीस मैच में एक सौ बयासी रन बना चुके हैं छत्तीस के एवरेज से, प्लस छब्बीस मैच की पच्चीस इनिंग में चौबीस विकेट भी है, तो ये इनका रिकॉर्ड है। उसके अलावा स्पेंसर जॉनसन की बात करें तो हेड टू हेड में यहाँ पे हेड टू हेड में और यहाँ पे वेन्यू पे उन्होंने खेला नहीं है, ओवरऑल दो ही मैच खेले हैं अभी तक, एक विकेट है। और यहाँ पे दोस्तों बात करें अब ओवरऑल मैचेस की, यहाँ पे दोस्तों ओवरऑल मैचेस की बात करें तो दोनों टीम ने अभी तक ओवरऑल में सोलह मैच खेले हैं हेड टू हेड में, जिसमें यहाँ पे स्टार की टीम ने यानी कि मेलबर्न स्टार ने सात जीते हैं, ब्रिस्बेन हीट ने नौ मैच जीते हैं, तो ये रहा है। और यहाँ पे नॉट रिजल्ट जीरो रहा है, तो ये है। अब दोस्तों अपनी टीम देख लेते हैं जो फिलहाल मैंने बनाई है वो आप लोगों को दिखा देता हूँ। पर उससे पहले अगर अभी तक आप लोगों ने मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि टॉस के बाद फाइनल टीम आपको यहीं पर मिलने वाली है। और इस वीडियो के बाद अगर कोई अपडेट आती है तो वो भी मैं आपको अपने टेलीग्राम पर ही देता हूं, तो उसके लिए आप लोग मेरा टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना, लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए चलते हैं अपनी टीम की तरफ। तो दोस्तों यहाँ पे विकेट कीपिंग से बात करें तो आप लोग विकेट कीपिंग में आएंगे तो आपको यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेंगे जो खेलने वाले हैं, यहाँ से जॉक क्लार्क, जिम्मी पियर्सन। तो यहाँ पे स्मॉल लीग के लिए बेस्ट ऑप्शन है जॉक क्लार्क ही है, तो इनको ही लेके चलना है। जिम्मी पियर्सन को आप लोग जीएल में ट्राई कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे बैटिंग से बात करें।
यहाँ पे दोस्तों बैटिंग से बात करें तो मैंने यहाँ पे हिल्टन कार्टराइट को लिया है, इंपॉर्टेंट रहेंगे, वन डाउन पे आ रहे हैं और अच्छा रिकॉर्ड रखते हैं हेड टू हेड में, तो इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा आप लोग टी फ्रेशर रोगर्स को भी ट्राई कर सकते हैं, ये भी ओपन कर रहे हैं और ठीक ठाक इन्होंने किया है सीरीज में, तो आप लोग ट्राई करना चाहें तो कर सकते हैं। फिलहाल के लिए मैंने नहीं लिया है, मैंने यहाँ पे जॉस ब्राउन को लिया है, तो अगर आप अगर आप लोग चाहें तो जे ब्राउन की जगह पे टी फ्रेशर रोगर्स के साथ भी जा सकते हैं। दोनों ओपन करेंगे, आप लोग जिसको चाहें उसको ले सकते हैं। दोनों एक ही तरह के खिलाड़ी हैं, हिट और मिस टाइप के प्लेयर हैं, अगर चलेंगे तो काफ़ी अच्छा करके देंगे या फिर जल्दी चले जाएंगे। तो मैंने यहाँ पे ब्राउन को लिया फिलहाल। उसके बाद दोस्तों उस्मान ख्वाजा, लोग इनको ड्रॉप कर रहे हैं लास्ट के दो मैच का इनका परफॉर्म देख के, पर दोस्तों इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, मैं आपसे बोलूँगा आप लोग इनको अपनी टीम में जरूर रखें और हेड टू हेड और वेन्यू रिकॉर्ड भी काफ़ी अच्छा है, तो इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। उसके बाद दोस्तों निक लर्किन है, रिकॉर्ड तो इनका भी अच्छा है पर ये काफ़ी नीचे आते हैं तो इनको हम ट्राई नहीं करेंगे। नीचे बात करें तो सैम हैन, दोस्तों डोमेस्टिकली काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड है इनका, इकतीस लगभग इनका सॉरी तैंतीस का एवरेज है, तो आप लोग इनको जीएल में जरूर ट्राई करना, अच्छा खासा रिकॉर्ड है, अभी मैंने आपको आगे दिखाया था, तो जीएल के लिए एक बेस्ट चॉइस रहेंगे, तो आप लोग इनको जीएल में ट्राई कर सकते हैं। उसके अलावा जे सेमर की बात करें तो ये लोग उतने अच्छे हैं नहीं, तो इनके बारे में बात नहीं करते हैं। अब यहाँ पे दोस्तों ऑलराउंडर में बात करें तो बी वेबस्टर इंपॉर्टेंट रहेंगे, आपको बैटिंग और प्लस बॉलिंग दोनों तरफ से पॉइंट देंगे, तो इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं। उसके अलावा माइकल नसीर, तो मैंने यहाँ पे माइकल नसीर को लिया है, ये भी अगर अपनी टीम की तरफ से डेथ में बॉलिंग कराते हैं और इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं। हालांकि हेड टू हेड और वेन्यू रिकॉर्ड उतना खास नहीं है, तो आप लोग जिसको लेना चाहें यहाँ पे उसको ट्राई कर सकते हैं, माइकल नसीर या फिर जेम्स बेजली, तो आप दोनों में से जिसको लेना चाहें उसको ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे फिलहाल के लिए नेसर को लिया, आप लोग यहाँ पे बेजली को भी ले सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों मार्नस लबूशेन, इनके बारे में बात करें तो वन डाउन बैटिंग कर रहे हैं, रिकॉर्ड अच्छा खासा है, पर इन्होंने लास्ट के जो दो मैच खेले उसमें बॉलिंग नहीं कराई है, तो अगर आप लोग चाहें तो यहाँ पे इनको ड्रॉप भी कर सकते हैं, इनकी जगह पे बेजली को भी लेके जा सकते हैं, जो आपको बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों तरफ से परफॉर्म करते हुए दिख सकते हैं। तो ये चेंज आप कर सकते हैं, ये चेंज मैं भी कर सकता हूँ आफ्टर टॉस, पर फिलहाल के लिए मैंने यहाँ पे लबूशैन को ही लिया है। उसके अलावा मैट रेंसो, दोस्तों आप लोग ट्राई करना चाहें तो कर सकते हैं, ये भी एक अच्छे प्लेयर हैं, पर मैंने यहाँ पे नहीं लिया, मैंने यहाँ पे मार्कस स्टोइनिस को लिया है, ये भी खेलने वाले हैं, अभी लोगों को पता नहीं है तो इनका सिलेक्शन आपको कम दिख रहा है, पर जैसे ही पता चलेगा लोगों को इनका सिलेक्शन काफ़ी बढ़ जाएगा, इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, तो मैंने यहाँ पे फिलहाल के लिए स्टोइनिस को लिया है। उसके अलावा हिंच किल्फी आप लोग जीएल में ट्राई करना, स्मॉल लीग के लिए रिस्की रहेंगे। अब यहाँ पे दोस्तों बॉलिंग से बात करें तो यहाँ पे दोस्तों मैंने लुक वुड को लिया है, इंपॉर्टेंट रहेंगे और इनका रिसेंट परफॉर्म काफ़ी अच्छा रहा है, अपनी टीम की तरफ से डेथ में बॉलिंग कराते हैं। उसके अलावा मैथ्यू कुनेमान की बात करें तो आप लोग ट्राई करना चाहें तो कर सकते हैं, इन्होंने भी इस सीजन में काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है, हालांकि मैं इनको फिलहाल के लिए नहीं लूँगा, आप लोग लेना चाहें तो ले सकते हैं। उसके अलावा मैंने यहाँ पे लियाम हैचर को लिया है, काफ़ी बेहतरीन परफॉर्म रहा है इनका, अगर आप लास्ट के दो मैच में देखेंगे लास्ट के तीन मैच में सात विकेट हैं। तो दोस्तों इनका काफ़ी बेहतरीन परफॉर्म रहा है और ये डेथ में भी आ रहे हैं बॉलिंग कराने, तो इंपॉर्टेंट रहेंगे, मैंने इनको लिया है। उसके अलावा एडम जैम्पा इस वेन्यू पे काफ़ी अच्छा करते हैं, तो आप लोग ट्राई करना चाहें तो जैम्पा को भी कर सकते हैं। अगर यहाँ पे दोस्तों स्टार की टीम सेकंड इनिंग में बॉलिंग करती है, यानी कि मेलबर्न स्टार की टीम अगर सेकंड इनिंग में बॉलिंग करती है तो फिर उस केस में हम लोग यहाँ पे लुक वुड या फिर यहाँ पे नाथन कुल्टर नाइल की जगह पे जैम्पा को भी लेके जा सकते हैं, क्योंकि उस केस में यहाँ पे ये सेकंड इनिंग में बॉलिंग कराएंगे और बल्लेबाजी बल्लेबाज हिटिंग के लिए जाएंगे तो इनको फिर अच्छे खासे विकेट मिल सकते हैं, क्योंकि ये जो वेन्यू है काफ़ी बड़ा ग्राउंड है, तो इनको अच्छा खासी अच्छी खासी हेल्प मिल सकती है और ये अच्छे खासे विकेट लेके जा सकते हैं। तो फिलहाल के लिए मैंने यहाँ पे कुल्टर नाइल को लिया है। फिलहाल के लिए मैं ये मान के टीम बना रहा हूँ कि स्टार की टीम पहले बॉलिंग करेगी, तो फिलहाल के लिए मैंने इन तीनों को लिया है। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे बात करें ब्रॉडी कोच की, तो इनका भी एवरेज परफॉर्मेंस है, तो आप लोग ट्राई करना चाहें तो कर सकते हैं, ठीक ठाक पे कराएंगे ये भी। उसके अलावा एस जॉनसन उतने अच्छे रहेंगे नहीं। मैं माइकल स्वेप्सन दोस्तों इनका भी मैंने आपको रिकॉर्ड दिखाया, सॉरी दोस्तों, हाँ माइकल स्वेप्सन का मैंने अभी आपको रिकॉर्ड दिखाया, काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड है इनका, तो आप लोग स्वेप्सन को जीएल में जरूर ट्राई कर लेना, काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड रखते हैं। फिलहाल के लिए मैंने इनको नहीं लिया है, पर स्मॉल लीग में अगर आप लोग लेना चाहें तो ले सकते हैं, रिस्की रहेंगे, पर रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा है इनका हेड टू हेड वेन्यू पे, तो आप लोग जीएल में ट्राई करना। उसके अलावा दोस्तों नीचे बात करें तो नीचे अगर यहाँ पे स्टैक्टी और बर्टलेट में से कोई खेलता है तो इंपॉर्टेंट रहेंगे, पर फिलहाल के लिए लास्ट में नहीं खेले थे, तो अभी कंफर्म नहीं है इनका खेलना या ना खेलना, तो फिलहाल के लिए मैंने नहीं लिया। तो इनमें से कोई भी खेलेगा तो मैं आपको अपने टेलीग्राम पे बता दूंगा, तो उसके लिए आप लोग मेरा Telegram Channel ज्वाइन कर लेना। तो दोस्तों फिलहाल के लिए जो मेरी टीम बन रही है वो यहाँ पे कुछ इस प्रकार है, जहाँ पे मैंने अपनी कप्तानी तो पीयू वेबस्टर को दी है, वाइस कैप्टनसी मैंने यहाँ पे मार्कस स्टोइनिस को किया है। आपके पास जो अदर ऑप्शन है वो यहाँ पे उस्मान ख्वाजा, जिनका हेड टू हेड और वेन्यू पर रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा है, तो आप लोग इनको कर सकते हैं। जो क्लार्क को कर सकते हैं, इनका भी काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड है। उसके अलावा यहाँ पे मार्नस लबूशन अगर बॉलिंग करा जाते तो फिर ये भी एक अच्छी चॉइस रहेंगे। तो फिलहाल के लिए मैंने यहाँ पे स्टोइनिस और यहाँ पे वेबस्टर को किया है। अगर इस टीम में दोस्तों कुछ भी चेंज होगा तो आपको अपने टेलीग्राम पे बता दूंगा, तो उसके लिए आप लोग मेरा Telegram Channel ज्वाइन कर लेना। लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा मेरे Telegram Channel का। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।